इसी टर्म की गर्णमन्ट थोड़ी टफ रहती है हमने वर्ड वाइड ये देखा है प्रेंज तो तोड़े हैं हमने कई बार पर उद्धर ठाकरे भी कह रहे हैं कि मैं तो मोधी जी को फूर प्रधान मंतरी कहा करूंगा मैं तो शपत ग्रेंड का नियोता देता हूँ हमिशा जी को अर्विंग के जीवाल अपनी रैलियों में अक्सर कहते हैं कि दो जून के बाद मैं जेल जाओंगा ने नहीं जाओंगा ये तै करेंगे चार जून के नतीजे मेरी समधों को इन जून को ही जाना है पोजिशन का मानना है कि बीजेपी राम मंदिर को भी पॉलिटरिसाइज कर रही है और कैश करना चाहती है दोहजार चॉप्रिस के लोग सबाचुनाब में कि क्या आपको लगता है संदेश खली एक बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा इस देश के बड़े तपके को अल्पसंखेकों को डराया जा रहा है यह वैसे भी लागू होगा कॉंग्रेस कहते कि देखिए फिर पाकिस्तान की बात भी पुलिए पाकिस्तान की बात नहीं है चुनाव में पहली बार न्यूज एटीनाप के समक्ष लेके आ रहा है देश के ग्रहे मंत्री अमिच्छा के साथ बिताय हुए 14 घंटे और इस से में हम पॉल चुके हैं संबलपूर जातबुडा से और ग्रहे मंत्री अमिच्छा धर्मेन पधान की सभा मेरा से जाएंगे और एक मंदिर के भी दर्शन करें क्या इस तेलपू स्टेट से और ओडिसा से भी एक बड़ा सर्प्राइज आएगा मिच्छा कि अंद्रपदेश में हमारी अंडिय की सरकार बनने जा रही है पूरिसा में भी हम पून बहुमत के साथ सरकार बनाएंगे इसमें कोई किन्तु परन्तु नहीं है कि आपको लगता है संदेश खली एक बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा बंगा से लेक्षिन का इक मेला मुठ्यमंत्र को नाथ के लिचे सालों तक धर्म के आधार पर महिलाओं का सुशन भुता रहा है इससे ज्यादा सर्मनाख बात की होई नहीं है नमस्कार विवर्स मैं हूँ अमीश देवगन और आज इसमे मैं मौजूद हूँ ग्राउंड जीरो पर और मैं मौजूद हूँ औरिसा में और औरिसा से हम जाएंगे पश्यम बंगाल की तरफ यानि कुल मिलाकर आज का पूरा दिन ग्राउंड जीरो पर मैं रहूंगा ग्रे मंतरी अमिश चाह के साथ बिताय हुए 14 घंटे जानने और समझने की कोशिश करेंगे कि उनकी चुनावी रणनीती क्या है और क्यों नहीं लगता है कि बीजेपी का नंबर इस बार 300 के पार यानी 350 के रिदगिर्द हो सकता है या फिर 5 चंड के चुनाव के बाद उन् उनके साथ विस्तार से बातचीत भी करेंगे तो आज का ये कारेकरम आज का ये एडिशन वोट पत का बहुत बहुत इंपोर्टन है न्यूज 18 पर जैसा आप जानते हैं कि आज का हम पूरा दिन यानी 14 घंटे बता रहे हैं पहली बार ग्रे मंतरी अमिच शा के साथ वोट पत पर अमिच शा किस तरह से अपनी प्लैनिंग और एडिक्यूशन करते हैं वो जानने और समझने की कोशिश करेंगे किस में मैं मौजूद हूँ ओडिसा के जाल्च गुड़ा में और जाल्च गुड़ा से हम जाएंगे संबलपुर जो की धर्मेंद प्रधान यानी केंद्य मंतरी धर्मेंद प्रधान की कॉंसिट्वेंसी है आज हम पूरा दिन बिता रहे हैं ग्रे मंत्री अमिच्छा के साथ हम वोट पत्मे और अब हम जाल्सकुडा से चलेंगे संभलपुर की तरफ और इस समय हम पॉल चुके हैं संभलपुर जाल्सकुडा से और ग्रे मंत्रिया में शाथ धर्मेंद पधान की सभा मेरा से जाएंगे और एक मंदिर के भी दर्शन करेंगे जय जगनार देश भर के मत्ताओं के लिए सिर्फ चार सो पार का लक्से प्रियों जैसे आप जानते हैं आज हम 14 घंटे पिटा रहे हैं ग्रे मंत्री अमिच्छा के साथ हम पहुँच गए संभलपुर केंट्रिय मंत्री धर्मेंद प्रहां के कॉंचिट्वेंसी है और ग्रे मंत्री अमिच्छा ने अप्से भासर प्रियार दभू जगनारत कराम करके और साथ इसाथ जैस्री नारे का साथ है क्रे मंत्री अमिच्छा यहां पर कह रहे हैं कि पांच चरण मेरेंद बोली 310 पर कर चुके हैं क्रांच चाहिए थार आने कि साथ यहां बाशातल। क्रेंट सब्सक्राइब फड़ी अनियुका और जैसा आप जानते हैं आज हम 14 घंटे बिता रहे हैं ग्रेमंत्री आमेचा के साथ हम पहुँच चुके हैं संभलपुर के संभलेश्वरी मंदिर और यहां ग्रे मंत्रिया में चाफ पूजा अर्चना कर रहे हैं और उसके बाद वो रवाना होंगे यहां से अपनी दूसरी पब्लिक मीटिंग के लिए और अब इससे में हम पहुंच चुके हैं क्योजर में जहां पर अमिच्षा एक और जन्सभा को स्वंबोधित करेंगे आज हम 14 घंटे यानि पूरा दिन बिचा रहे हैं गे मंत्री अमिच्षा के साथ कि देखो भाई पांच चरण में मोदी जीत 310 से ज्यादा सीटे जीत कर सरकार बनाने का काम हुआ अब छटों और साथवे चरण ने कि चारसो पार कराना है चारसो पार कराना है और गरिए उससी तरह अपने सब्सक्राइब नीचे यानी राज्मी पीज़ेभी की सरकार और केंद्र में बॉलीच ने आज हमने दौरा किया ख्योंजर का ग्रे मंत्री अमिट्शा के साथ अमिट्शा ने आप एक जन सभा को सुंभोधित किया और अब चलते हैं उनके अगले पड़ाओ और अब हम पहुंच चुके हैं धेकनार डिस्ट्रिक में और इसके कमाक्षा नगा टाउन में हम मौजूद है चिल चिलाती दूप में दुपहर साड़े तीन बजे आप जूम देखे पबलिक का यह ग्रे मंत्री अमिट्शा की जन सभा के लिए हैं लोग छटों पे भी हैं और उसके साथ साथ आप देख सकते हैं तीन से चार पंडाल जो हैं वह भरे हुए हैं और इतनी बड़ी तदाद है लोगों की इतनी बड़ी तदाद है लोगों की आप देख सकते हैं और एक अलब जोश है ओडिसा के ग्राउंड जीरो पर ऐसा नगरा है कि वाकई भारत्य इंता पार्टी ने एक लेग वोग करा है और अमिच्छा जब राष्ट्य दक्ष्ट भारत्य इंता पार्टी के तो उन्होंने यहां के रिमोट डिस्ट्रिक तक में वह रुके वहां का दौरा किया संगठ सुनाइदे रही है जैसा आप जानते हैं कि आज हम पूरा दिन बिता रहे हैं ग्रे मंत्री अमिच्छा के साथ अमिच्छा जी आपका अभिनंदन है न्यूज 18 पर प्रचंड गर्मी है और आप डेट सो से जादा रैली और रोड शो कर चुके हैं महौल क्या दिख रहा है देश का दिखे पूरे देश का महौल मैं पांच चरण में और उसके दो महिने पहले से लगातार गूम रहा हूँ पूरे देश ने एक मन बना लिया है कि इस देश का सुकान इस देश का पूरा सरकार चलाने का जिम्मा फिर से एक बार तीसरी बार नरेंद्र मोदी जी के हाथ में देना है फिर से प्रधान मंत्री बनाना है लेकिन क्या इस बारी भारतिय जनता पार्टी को मेहनत जादा करने पड़ रही है आपकी रैलियां भी जादा है प्रधान मंत्री की कारेकरम भी जादा है आपकी रोडशो भी जादा है प्रधान मंत्री की भी जादा है इसके पीछे कारण ज्यादे नहीं हर बार जितने ही है और आपको जो दीख रहा है उसका एक अलग कारण है हम इस बार बंगाल, ओरिशा, तेलंगाना, अंधरपदेश, तमिलनाड और केरल जो भारतिय जनता पार्टी के लिए विजय की दुरुष्टी से थोड़े अंचुए क्षेत्र थे वहाँ पर इस बार हमें सफलता मिल रहे है तो स्वाभाईक रूप से जब क्षेत्र बड़ा होता है तो रीच भी बड़ानी पड़ती है तो मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है कि एक शेत्र है जो मैं अध्यक्सता तब हम लोगों ने सब सुरुवात करा था संगठन बनाने का मोदी जी की लोग पृता का प्रभावी है कि आज वहाँ पर कमल खिल रहा है मैं यहां के कारेकरताओं से बात कर रहा था वो कहने थे कि आप यहां पर बाई रोड ट्रैवल करते थे इस इस इलाके के अंदर और दस साल में अब आप नवीन बाबू को चैलेंज कर रहे हैं दिखे मैंने 14 से 19 में ओरिशा के 15 जिले बाई रोड और होटल में रहे बगर कारेकरताओं के साथ बितायें मैं कई बार आया हूं एक मजबूत नीव के आधार पर और मोदी जी की जो लोग प्रियता है वो लोग प्रियता को एनकेस कर पाए इस प्रकार का संगठन बात में नद्डा जी ने टेक ओर किया जी देखकर मन में बहुत बहुत आनंद होता है एक बड़ा सर्प्राइज आने आएगा दक्षिन भारत से क्या तेल्गू स्टेट से और ओडिसा से भी एक बड़ा सर्प्राइज आएगा अमिच्जी। मत्दान थोड़ा कम दिख रहा है क्या उसका इंपैक्ट पड़ेगा क्योंकि एक निरेटिव बिल्डिंग हुई उसका नुकसान भारतियंता पार्टी को पहुंच रहा है ऐसा विपक्ष कह रहा है नुकसान वगेरा तो कोई नहीं पहुंचता है शुरुवात में मैं भी चिनती था जब इसको दूर से देखते थे जब मेरा चुनाव पैक हुआ मेरे खूद की कॉंसिटेंसी का तब मालूम पड़ा कि कॉंग्रेस का वाटर निकल ही नहीं रहा है लो मत्दान का अगर कोई एक कारण है तो इंडी एलायंस के समर्थक में घोर निरासा है वो मान कर चल रहे हैं मोदी जी प्रदानमंत्री बनने जा रहे हैं हमें नहीं देन का तो भारतिय जन्ता पार्टी की सीटें भी बड़ेगी और मार्जन भी बड़े होंगे आप देखना हम 400 पार करने जा चुनाप से पहले बीजेपी और बीजेटी के अलाइंस की बात थी वो अलाइंस नहीं हुआ और बीजेटी ने केंदर की सरकार में भारतिय जन्ता पार्टी का कई मुद्दों पर साथ दिया लेकिन अब तो आप नवीन बाबु को बायबाय करने की यानि मुख्वन्तरी के त नवीन बाबु ने हमें हमेशा इस्यू बेज समर्थन दिया है और इस्यू बेज समर्थन तो कोई भी दे सकता है क्योंकि अन्तत्व गत्वा पोलिटिक्स में किसके सामने चुनाव लड़े हैं इसको ध्यान में रखकर अपना मत या अपना पक्स ताहिने करते हैं इस्यू विकास की रेस में काफी पिछड़ चुका है यहाँ पर एक प्रकार की स्टेगननसी आई हुई है बाबु साही चल रही है अब सर राज कर रहे हैं और ओडिया जनता ओडिया प्राइड के लिए एक जूट और लाम बंद होकर खड़ी है मेरा अगला सवाल है कि प्रधानद्री नरेंद मोडियों आप हूँ आप जगंनात मंदर की चाभियों की बात करते हैं खास तो और पर जो रतन-भंधार है उसकी बात करते हैं क्या आपको लगता है कि वो विशे और इसा की जंता में और क्योगी इस विशे का इमपाक्ट जो है वो पूरी देश की जनता पर भी है क्या कहना चाह रहे हैं आप लोगे यही कहना चाहता हूं सिर्फ औरिसा नहीं पूरिसा में तो इसका सबसे ज्यादा असर है ही है दिखाई भी पड़ता है मगर जगनात महाप्रभु का भक्त पूरे देश बर में दुनिया भर में फ और जांच आयोग बैटने के बाद जांच आयोग की रिपोर्ट को सरवजनिक न करना धेर सारे सवाल जनता के मन में खड़े हुए हमने हमारे गोशना पत्र में कहा है कि हमारी सरकार बनने के एक ही महिने में हम यह जांच रिपोर्ट को सरवजनिक करेंगे और रिजयो बें देखे आप थोड़ा दब दबा कर पूछ रहे हैं संदीप पात्रा जी का बयान ये जुबान फिसलने का क्लासिक केस है इन्होंने पचीस जगे बाइट दिया सब जगे कहा कि नरेंद्र मोदी जी प्रभु जगनात के अनन्य भक्त है एक जगे जुबान फिसल गई फिर भी सुबे मेरी संदीप पात्रा से बात हुई फोन पर वो रो रहे थे बड़ा पच्चतावा था इन्होंने कहा कि साब मैं तीन दिन तक उपवास करने वाला हूँ और तीन दिन के बाद प्रभु जगनात का समा मांगूगा मुझसे बड़ी घलती हो गई है कोई व्यक्ती मन से जब पच्चतावा करता है और माफी मांगता है तो मैं नहीं मानता जगनात के दरवार में उसको माफी नहीं मिलेगी और इसका एक गलती का परिमारजन केवल और केवल जगनाती कर सकते हैं नविन बाबू की पाटी नहीं कर सकते हैं राहुल गांदी ने खटा-खट गरीबी हटाने की बात कई थी इसको आप किस तरह से देखते हैं क्या आपको लगता है ये एक पोलिटिकल स्टेटमेंट है चुनावों के मौसम में? नहीं नहीं पोलिटिकल स्टेटमेंट नहीं है सिर्फ खटा-खट की व्याक्या में कर देता हूँ इंदीरा गांदी जी ने गरीबी हटाओं का नारा दिया था सत्तर के देशक में और हम है दोजर चौबीस में तो उनकी खटा-खटकी ये व्याक्या है इंदीरा गांदी जी ने जो नारा दिया था वो अभी उनका पोता पूरा करने की बात करे है भई आपके नारों पर कौन विश्वास करेगा? जबकि मोदी जी ने करोडों गरिबों के जीवन स्तर को उठाने का काम किया 10 करोड लोगों को घैस का सिलिंडर दिया 12 करोड सोचा ले दिये 14 करोड लोगों को नल से जल दिया 80 करोड लोगों को 5 किलो अनाज फ्री दे रहे हैं साथ करोड लोगों को आप पांच लाग का दवाईयों का पूरा खर्चा फ्रिवाप कोश्ट दे दिया, चार करोड गर ही दे दिया, साड़े छे करोड गरों में बीजली दे दी, ये खटा-खट होता है, इनकी खटा-खट की व्यक्या पांथ दसक लंबी है, हमारी खटा-ख इन में कौन सा नंबर चल रहा है, वो भी हम आपको आगे बताएंगे, आप देखते रहिए, हमारा ये वोट पत, ग्रे मंतरी अमिच शा के साथ और अब हम पहुंच चुके हैं कोलकता भूवनेश्वर से, आज का हम पूरा दिन बिता रहे हैं केंद्रिय ग्रे मंतरी अमिच शा के साथ, चौड़ा घंते अमिच शा के साथ, जानने और समझने की कोशिश कर रहे हैं कि ये चुनाव किस और जा रहा है वोट पत में आज हमने लगबग लगबग 14 से 15 घंटे बिताए केंद्रिय ग्रे मंतरी अमिच शा के साथ, उनके साथ हम करीब करीब और इसा की चार रैलियों में गए और फिर अब हम कुलकता में हैं और रात के लगबग लगबग 11 बज़ रहे हैं जब हम ये समभात कर रहे हैं तो अमिच जी ये चुनाव आखरी दोर में अब लगबग लगबग बहुन चुका है पांच चरण समाप्त हो गए हैं और आप दावा कर रहे हैं कि चौथे चरण के बाद ही बीजेपी को 270 के पार चली गई है तो ये कॉन्फिडेंस है या ओवर कॉन्फिडेंस मैं मानता हूँ कि हमारी सीदी काफी अच्ची है हम 400 बार करेंगे हर जगे पहर चरण के बाद और चुनाव की रिडियों के बाद मैं क्खरता हूं के से फिल्डिबेक लेता हूं जो जमिन पर लड़ाई लड़ते हैं, जो लोगों के संपर्ख में होते हैं, हमारे विरोधी दलों के रणनिती को जो जमिन इस तरफ पर इसका मुकाबला करते हैं, तो मुझे लगता है किसी भी सर्वेस ले एसेस्मेंट करीब करीब सत्य के नग्दी को 2004 में UPA1 की कॉंग्रेस की सरकार आई, तो 145 सीटे उनकी आई और 2009 में जब सरकार रेपीट हुई, तो 206 सीटों के साथ हुई, तो तीसी टर्म की गर्णन थोड़ी टरफ रहती है, हमने वर्ड वाइड ये देखा है, क्या आपको लगता है अमित भाई की बीजेपी के लिए य संग पाला में चलती थी, 14 में पूर्ण बहुमत की सरकार आई, 11 में फिर पूर्ण बहुमत की सरकार आई, तो ट्रेंज तो तोड़े हैं, हमने कई बार तोड़े हैं, और इस बार भी तीसरी बार भारती जनता पार्टी की मोधी जी के नित्रुदों में पूर्ण बहुमत क की सरकार आएगी और एंडी चार सो पार करेंगा अगर 272 का आकर जादो ही आकड़ा पार भारतिय अंतर पाटी नहीं कर पाती तो प्लान भी क्या होगा बीजेपी का प्लान भी नहीं है इसता question does not arise जी प्रेंका गांधी ने एक हाली में इंटेव्यू दिया था और उस इंटेव्यू में कहा कि कॉंग्रेस की वज़ा से इस देश के अंदर लोक तंत्र है अगर एक चाय वाला भी प्रधान मंत्री बनाया है तो वह कॉंग्रेस की देन है अब मुझे नहीं मालूम है लोग क्या बोल रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी की वज़़ा से देश के लोक तंत्र पर भहेंकर कुठारागात कई बार हुए प्रियंका जी की दादी ने इमर्जन्सी डाली थी एक लाग तीस सजार लोगों को बिना कारण जल में डाल दिया था सारे अख़बारों के एडिटोरियल इंफर्मेशन एंड ब्रोडकास्टिंग मिनिस्टर तई करते थे उनको साहद है इतियास मालूम नहीं है ना किसी ने ब्रीप किया है साहद उनको कॉंग्रेस के वज़़ा से लोगतंत्र नहीं है इस देश की 130 करोर की जंता की वज़़ इसको कोई बदल सकता के आपको लगता है क्योंकि आप अपने भाश्नों में बोलते हैं प्रधान मथी मोधी भी कहते हैं कि इंडिया अलांज जो है इंडी इंडियखटवंदन बन जो है उपन साल में प्रथान přष़़़ियemi नहीं घर्ण इंडि लोगता है कि हमारे पास लिए तो हमें हम नेता तैक कर लेंगे सरकार बन जाए तक नहीं रुकते पांक साल एक एक प्रधान मंतरी बनाएंगे वह तक जाते हैं कि क्या आपको लगता है कि प्रियंका गांदी ने अपने कार्य करम में बोला कि इस बार राइबरेली की जनता जो है वो सिरफ एक सांसर्त नहीं चुन रही वो प्रदानमंत्री को चुन रही है क्या आपको लगता है विपक्ष भी तोरा कॉंफिडेंट हुआ है बीते पांचरों में तो राइबरेली की सीट जितने के लिए साइध उन्होंने कहा होगा वो भी जान रहे हैं मुझे तो मालूम नहीं मगर उनके अवेकिशन का प्लान भी तय होगा चार तारीक के बाद लेकिन उद्धव ठाकरे भी कह रहे हैं कि मैं पार्टी ने तोड़ा और वो ये मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि रियल पार्टी हमें और बीजेपी ने हमारे साथ हमारी पार्टी को तोड़ दिया है दिखे मुझे एक बात बताईए अगर सारत पवार जी अजित पवार को अपना वारिस घोसित करते तो पार्टी तूपती क्या और उद्धव जी अपने बेटे की जगे एकनाथ सिंदे को आगे करते तो पार्टी तूपती क्या इनकी पार्टिया अपने पुत्र पुत्री मोह के कारण तूटी हैं और वो कहीं और जाकर कारण ढूंड रहे हैं तो उनको कभी सफलता नहीं है लेकिन क्या आपको लगता है कि वो एक नीचे की तरफ एक सिंपती का मेसेज देने में कामियाब रहे देखे सिंपती उनके लिए रहती है जिनके साथ अन्याय हो उद्धव जी ने तो अपने सिध्धान अपना घट बंदन तोड़कर हमें डीच करने का काम किया था मैं नहीं समझता है इनको कि इस प्रकार की सिंपती की अपिक्सा है आपके पास महराष्ट के भी ट्रेंड्स आये होंगे क्या कहना चाहते है आप महराष्ट में देखे महराष्ट में कमों बेज हम हमारी सिती को बना कर रखेगे इसमें कोई बड़ा उलट फेर नहीं होगा आपकी टेली इंप्रूब हो सकती है महाराष्ट्रों में अभी बाकी है थोड़ा चुनाओ परन्तु मैं मानता हूं कि हम अमरा बेज बना कर रखेंगे प्रेली में आपने बोला कि अर्विंद केजदिवाल एक यूटन नेता है किस कारण से आपने बोला इन्हों ने कहा था कि हम ब्रस्टाचार के खिलाप लड़ाई लड़ रहे हैं पॉलिटिक्स में कभी नहीं आएंगे और फिर पॉलिटिक्स में आके पार्टी बनाई सिक्यूरिटी भी ले लिए और बंगलो ऐसा बना दिया कि जो नो तिन बंगलो को तोड़कर घ्र कानूनी तरीके से अपना बंगलो बनाने काम किया हैं मैं मानता हूं कि ये सारी चीजे यूटन से भी बड़ी भयान अगे उन्होंने कॉंग्रेस के करप्शन के खिलाप बा लड़ रहे हैं तो सिरीज ऑप यूटन लेने का काम स्री केजरिवाल अर्विंग केजरिवाल अपनी रैलियों में अक्सर कहते हैं कि दो जून के बाद मैं जेल जाओंगा नहीं जाओंगा ये तै करेंगे चार जून के नतीजे इंडिया अगर सरकार में आता है तो मुझे जेल नहीं जाना पड़ेगा जहां तक मेरी समझ उनको एक जुनको ही जना है स्रेंडर करना है तो चार जुनको तो वो जल में ही उगे लेकिन आपने भी एक स्टेट्माट दी की ये स्पेशल ट्रीट्मेंट है ने मैंने तो जज्डमेंट के बारे में किया है क्यों आपको चाटर काउंटरन होगा को इंडेस्ट्रियलिस्ट होगा कोई किसान की बुवाई का समय हुआ होगा कोई हज्जाम की दुकान चला रहा होगा तो उनके भी तो कामकाज है कि उनको इस प्रकार की इंटरिम बेल कभी नहीं मिले कि अगर इस तरह की बेल मैं तो कल तो कोई और अगर कोई ग्रिफतार होगा तो वो बेल मांगी तो देनी पड़ जाएगी फिर मुझे मालूम नहीं है मगर कहा है तो सही ही कहा है मेरा अगला आपसे सवाल है क्या आपको लगता है कि कॉंग्रेस और आम आदनी पार्टी का गड़बंदन दिल्ली में खासता और परको कि अब उसमें वोटिंग हो नहीं है वहाँ आपको दिक्कत हम सातों की सातों सीटे जीतेंगे कई देखो अमीजी जहां एक पार्टी का सेर पचास प्रतिसद्स से ज्यादा हो जाता है जी तब सामने कितनी पार्टी अगला सवाल में राममंदिर को लेकर क्या आपको लगता है कि आप बार बार राम मंदिर का जिक्र लेकर आते हैं, प्रधान मंत्री राम मंदिर का जिक्र लेकर आते हैं, आपके कारे करता नेता राम मंदिर के नारे लगाते हैं, ओपोजिशन का मानना है कि बीजेपी राम मंदिर को भी पॉलिटिसाइज कर रही ह और कैश करना चाहती है दोहजार चॉबिस की लोग सबाचुनाब में। मुद्धा बन जाता है जी आप अपनी रैलियों में अक्सर बात करते हैं और कहते हैं आरोप लगाते हैं कि विपक्ष जो है वो इस देश को शरिया के हिसाफ से चलाना चाहता है यह हमारी बात नहीं है उन्होंने ही कहा है अपने घुशना पत्र में कहा है कि हम परसनल लोग क कि उसके परसनल लोग की बात नहीं कर रहे हैं उनको कर देनी चाहिए इस परस्ता लेकिन फिर आप भी तो अपना वोट बैंक साध रहे हैं इससे निए वोट बैंक कहा से सदेगा हमारा मुस्लिम पर्ट बैंक वो साधने का प्रहास करें हम आप दूसरा मेरा सवाल है अब बंगाल में ममता दिदी के गड़ को इस बार आप बहुत बड़े तरीके से चैलेंज कर रहे हैं कई उपिनियन पोल्स ने तो बताया कि बीजेपी का नंबर पिछली बारी से बर सकता है लेकिन क्या आपको लगता है संदेश खली एक बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा बंग स्देश तक धर्म के आधार पर महिलाओ का सुषन होता रही है और महिला मुख्यमंत्री इसलिए कुछ न करें कि सुषन करने वाले इनके कारे करता है इनकी वॉट बेंक का हिस्सा है इससे ज्यादा सर्मनाक बात को यह हो यह सकती इए इलेक्शन का मुद्दा नहीं है इए देश की सुचीता का मुद्दा है आपकी वोट बैंक को एडरेस करने के लिए मैलाओ का सोचन करने दोगे हम निश्चीत रूप से इस मुद्दे को इलेक्शन के समय में भी और इलेक्शन के बाद भी बंगाल की जनता के बीच में ली जाएंगे अक्सर आप बंगाल में अपनी रैलियों में ममतब इनर्जी का जो नारा है माँ माटी मानुश उसको आप बदलते हैं और कहते हैं कि मुल्ला मदरसा और माफिया की खातिरदारी हो रही है क्यों एक बंगाल के युवा ने मुझे बेजा था जी मेरे पास वाट्सप मेंने सेव करकर रखा जी तो यह तो जनता की फिलिंग है क्या आपको लगता है कि सीए के नाम पर क्योंकि आप देश की घ्रह मंत्री भी है सीए के नाम पर इस देश के बड़े तपके को अल्प संखेकों को डराया जा रहा है बंगाल मे बंगाल में भारतियांता पार्टी जीत गई तो सीए लागू होगा और चुन-चुन के निकाला जाएगा वैसे भी लागू होगा और सीए किसी को निकालने का कानून है यह से भारत सरकार का कानून है देश की संसद्दे पारित किया है और पूरे देश में वह वह है और इसा में ऑफिसर वस्स पॉलिटिशन को मुद्धा बना रही है क्या आपको ऑफिसर से समस्या है मुझे कोई समस्या नहीं है ऑडिया जनता के अंदर समस्या जी कि ऑडिसा पर तमिल नारू से आयोए ओफिसर कैसे सासन कर सकते हैं एजा आपसर नहीं एजा पर जन्ता में और प्राइड का मुद्द बना हुआ है अब वर्षा की जन्ता ने ताइक करना है हम तो जन्टा की आवाज को को रीप्रीजन कर रहे हैं आपस अमें को लेकर आप कितने कॉंवेंट्स भीये अधान साभा इलेक्शन भी है उदर लोकसाभा पार्टी की लोगसवा में आएगी और हम निश्ची तुरुप से वहां पूर्ण अपहुमत की सरकार बनाएं जी मैं कश्मीर की बात करते देता हूं कश्मीर में भारते मत नरेंद मोदी की सरकार ने काम किया है और इस बार बंपर वोटिंग भी है इसको आप किस धंग से देखते हैं क्या यह वर्ड को अराउंड ग्लोब भी बड़ा स्ट्रॉंग मेसिज है भारत की तरफ से निश्ची तुरुप से हैं देखे जो लोग आजादी की बात करते हैं जो लोग अलग सम्विदान वोटिंग किये सारे रेकोर्ट उटे हैं पिछले कई सालों के 33 सालों में सबसे ज्यादा वोटिंग अब हुई है तो मैं मानता हूं यह बहुत अच्छी बात है कस्मीर के लिए भी अच्छी देश के लिए भी अच्छी जी बार बार आप एक मुद्दा उठाते हैं अपनी इसा नहीं है भारत का यह वह यह भारत की संसर्थ का प्रस्ताव है कि पाको कि कस्मीर बारत का इसा है इसमें पॉलिटिकल क्या है कुछ पॉलिटिकल नहीं है यह हमारा देश का स्टेंड है आप भी तो कह रहे हूं और पिवो के भारत का हिसा है क्योंकि तो में कह रहा हूं लेकिन चुनावी रैली में इसका जिक्र करना क्या कश्मीर की बात है का आपको लगता है कोई जाटों का बड़ा विशय है हरियाना में हमारी पोजीशन है वो समाल कर रखेंगे इसमें मैं कोई बड़ा डिटोरीशन नहीं देख रहा है जी मेरे आखरी दो सवाल है धारा 370 हटाना एक इतिहासिक फैसला था बतार ग्रेम मंत्री जब आप अपनी पूरी कारेकाल को देखते हैं बीते पांच साल के अंदर आपको लगता है कि ये बड़ा चैलेंज भी था आपके लिए लेकि अब हटी गया सान्ती भी है बांच साल हो गए अच्छा चल रहा है जी इस चुनावें आपको अमेरे कही चुनावों में देखा लेकिन अमिर भाई अमिर शार लेकिन असबार आपको आपके जो चाहने वाले हैं आपको पसंद करते हैं वह अमिर काका के रूप में भी जानने लग गए तो क्या कहना चाहते हैं आप यह मैं रैलियों में भी देख रहा था आज अच्छा लगता है यह अब अच्छे इस तरह से पुकारते हैं जी अमिच्छा जी फाइनल नंबर आपका क्या है हम 400 पार करें और बीजेपी का नंबर क्या होगा बीजेपी क करते हैं कि लोकतंतर के इस महापर्व में आपको कामियाबी मिले धन्यवाद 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 था कि केमिकल्स